13 अप्रेल 2024 इस तारिक को ही इसराइल पर इरान के हमले का आखरी फैस ला लिया जा चुका था इरान ने इसराइल पर हमला करने से पहले अपने बड़े शहरों की मारतों पर हाइपर सोनिक हतियार की होर्डिंस लगवाई थी जिसमें लिखा था 400 सेकंड में तेल अवीव यानि यह मिसाइल अगर इरान से लाउंच की जाए तो इसराइल की राजधानी तेल अवीव तक प बाही मच जाएगे इस मिसाइल का नाम है फतह है और इसी पर इरान को गुमान है तो आज हम जानेंगे कि इरान और इसराइल की जंग में किसकी फतह होगी और किसकी सेना ज्यादा ताकतवर है दरसल मिडल इस्ट में महा संग्राम का काउंट डाउन शुरू हो चुका है किसी भी वक्त इरान से निकली इसराइल के नाम की एक मिसाइल आने वाले महा युद्ध का एलान कर सकती है कोई भी रात कियामत की रात हो सकती है तो अब ना धमक्यों का वक्त रहा अब ना या बहाने की किसी मुलक को तलाश है एरान के भीतर घुसकर तहरान में इसराइल ने अपने सबसे बड़े दुश्मन हमास चीफ इसमाइल हानिय को ओड़ा डाला और इसके बाद अब सवाल सिर्फ एरान की साख का है सवाल मुस्लिम देशों की एकता का है ऐसे में मान के चलिए कि अगर इस बार इसराइल पर हमला सिर्फ इरान का ही नहीं होगा बलकि बेरूद से हिजबुल्ला बम फोड़ेगा यमन से हूती हमला करेंगे और सीरिया इराक में मौझूद इरान समर्थित संगठन मिलकर मुकाबला करेंगे तो उधर हमास एक बार फिर पूरी ताकत से खुद को समेट कर इसराइल पर बड़ा हमला करेंगे ऐसे में आप सोच सकते हैं और सोच कर हैरान भी हो जाएंगे कि आखिर एक वो देश जो कि भारत के मिजुरम राज्य से थोड़ा सा ही बड़ा है वो अकेले इतने सारे हमलों का, इतने सारे मुलकों का कैसे जबाब देगा, कैसे मुकाबला करेगा तो आई आज आपको बताते हैं कि इरान और इसराइल की ताकत की सीमा क्या है किसके पास ऐसा कौन सा हतियार या फिर रक्षा कवच है जो कि युद्ध में गेम चेंजर साबित हो सकता है सबसे पहले बात इरान की फटह मिसाइल की करते हैं जो कि एक मीडियम रेंच की बलिस्टिक मिसाइल है 1400 किलो मीटर दूर तक मार करने की कुवत रखती है आवाज की स्पीड से 15 गुना ज्यादा दौड लगाती है इसमें 300 से 400 किलोग्राम का वार हेड लगाया जा सकता है ये मिसाइल सॉलिट फ्यूल इंजिन से उड़ान भरती है इसे किसी भी दिशा में कभी भी मोडा जा सकता है ये मिसाइल आसानी से किसी भी राडार को चकमा दे सकती है सबसे बड़ी बात इरान के इस फतह मिसाइल की ये है कि इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम किसी तरह अगर इस फतह मिसाइल को ट्रैक कर भी लेगा तो लेकिन इससे रोक नहीं पाएगा ये रोक के नहीं रुकेगी ये तेल अवीव जाकर ही फटेगी दुनिया को अपनी 90 प्रतीशत 60 रिजल्ट देकर चौकाने वाला इसराइल का आइरन डोम खुद भी फतह मिसाइल की ताकत को देखकर उसकी टेकनलोजी को देखकर हैरान है 13 अपरेल को इसराइल का आइरन डोम और दूसरे रडिफेंस सिस्टम साथ इरानी बलस्टिक मिसाइलों को नहीं रोक सके थे ये मिसाइले इसराइल के नेवाते में अरबेस पर जाकर गिरी थी अब बात इरान की सेना और सेनिकों की कर लेते हैं इन्हें भी ताकत के तराजू पर तौल कर देख लेते हैं सेनिकों की बात की जाए तो सेनिकों की मामले में इरान ज्यादा ताकतवर है दुनिया की 145 देशों की ग्लोबल रंकिंग में इरान का जो नंबर है वो चौधवां आता है। तो ये थी इरान की सैने ताकत की बात और अब बात करते हैं इस्राइल की। इसके लावा इस्राइल के पास थल सैनेकों की जो तादाद है वो है 5,26,000 जबकि इस्राइल के पास 9 सैनेक 19,500 हैं। लेकिन सबसे दिल्चस्प और दिल दहला देने वाले हमले आसमान से होंगे ऐसे में माना जाता है कि इस्राइल की वायुसेना इरान के मकाबले ज्यादा खतरनाक है। इस्राइल को अमेरिका का जबरदस्त सपोर्ट मिला हुआ है। इस्राइल के पास 612 रिजर्व एरक्राफ्ट हैं और 490 एक्टिव एरक्राफ्ट हैं। यानि कि एक सिगनल मिला और उन्होंने हमले की उडान भर ली। तब बात अगर जमीनी ताकत की करें तो इरान के पास कुल मिलाकर एक हजार नौसो च्यानवे टैंक हैं जिन में से एक हजार तीन सो सतानवे टैंक इस समय जंग के लिए तयार हैं। इसराइल पर हमला करने के ल इसराइल के पास एरक्राफ्ट केरियर, हेलिकाप्टर केरियर्स और डैस्ट्राइर्स नहीं हैं। इरान के पास साथ फ्रिगट हैं तो इसराइल के पास एक भी नहीं है। इरान के पास 19 सबमरीन हैं तो इसराइल के पास 5 सबमरीन हैं। इरान के पास 21 पेट्रोल वैसल हैं 45 पेट्रोल वैसल है इरान के पास मिसाइलें बहुत ज्यादा है तो इसराइल के पास टेक्नलोजी बहतर है और इसराइल के पास कई इस्तर के एर डिफेंस सिस्टम है इसराइल इस्पेस में भी अंतरिक्ष में भी मिसाइलें उडा सकता है इसराइल का आइरन डॉम सबसे मज पिछले साल हमास ने साथ अक्टूबर के दिन बीस मिनट में ताबर तोर तीन से पाँच हजार रॉकेट इसराइल पर बरसाए थे। लेकिन आइरन डॉम सामने आ गया शील्ड बनकर और उसने नब्वे प्रतिशत हमास के रॉकेटों को आसमान में ही ओडा दिया। अगर वो रॉकेट इसराइल पर गिरे होती तो आप सोचिए कि कितनी भयानक तबाही होती कितना खतरनाक मनजर होता। साल 2011 से ही आईरन डॉम इसराइल के निगरानी उस तो रक्षा कर रहा है। आईरन डॉम अपनी तरफ आ रहे सो रॉकेटों में से 90 को मार गिराता है यह उ इसके लावा इसराइल ने अपने आईरन बीम लेजर पॉइंट डिफेंस सिस्टम को भी अक्टिवेट किया है। यह सिस्टम काफी दूर से ही ड्रोन्स हुए, राकेट हुए, मिसाइल हुए, मोटार हुए, उन्हें आते देखकर आसमान में ही जलाकर राक कर देता है। इ इसे हद्ज की नाम से भी जाना जाता है और इस मिसाइल का वजन तेरह सो किलोग्राम है। इसके तीन वेरियंट्स हैं और इन मिसाइलों में डेर सो किलोग्राम का वार हैड लगया जाता है। यह मिसाइलें वायू मंदल के बाहर भी जाने की शमता रखती हैं यानि कि यह अंतरक्ष में भी किसी सेटलाइट को भी गिरा सकती हैं और किसी मिसाइल को भी वहाँ पर उड़ा सकती हैं यह एक घंटे में 9000 किलोमीटर की स्पीड से उड़ान भरती हैं यह मिसाइल अंतरक्ष में भी दूसरी मिसाइलों को उड़ाने का दम रखती हैं तो आप जंग के लिबनान, यमन, सीरिया, इराक और गाजा के कई संगठन हैं, ऐसे में इसराइल पर होने वाला इरान का हमला सदी की सबसे बड़ी जंग का जिम्मेदार माना चाहेगा। कड़क में फिल हाल इतना ही, नमस्कार। करए इतना हैं